दोस्तो अपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दबा दे कि हम लागते रहते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी केवल आपके लिए दोस्तो मैंने अभी तक 8-10 ऐसे पेपर बैग मेनिफक्चर को देखा है जो मैनूल पेपर बैग बना के और दूसरों के आपने पेपर बैग को प्रिंट करा के अपने ठेले के जगी अपने त्यार बैग को अपने कस्टमर के पास पहुचाते थी और दोस्तो आज इनके पास उनकी खुद की अच्छी फ्लेक्स और प्रिंटिंग मसीन, फुली अटोमेटिक पेपर बैग मसीन और अपनी खुद की ट्रांस्पोर्ट की गाड़ी है दोस्तो उन्होंने 5-6 साल में अपने पेपर बैग के बिजनस को अपनी मेहनत के दम पर यहां तक पहुचा है दोस्तो इस बिजनस में इन्लेस्मेंट होगा वर्ट प्रॉफिट अप मार्जिन उससे कहीं जादा है आजकर हर छोटी बड़ी कंपनी पेपर बैग का यूज़ करती है अपने पॉड़क्स के लिए दोस्तो प्लास्टिक बैग होने वेकारण पेपर बैग काफी जादा यूज़ होने लगे हैं और इनकी डिमांड और भी ज्यादा बढ़ने वाली है ये देखने में काफी खुद्सूरत और एको फ्रेंडली होते हैं तो दोस्तो इस वीडियो के जरी हम जानेंगे कि हम कैसे अपना खुद का पेपर बैग का बिजने सुरू कर सकते हैं कौन का से मसीन और वामेटरियल्स की जुरूत होगी मसीन गांसे खुद्स करी सकते हैं कैसे पेपर बैग से कैसे अपने त्यारमान को बेच सकते हैं कितनी लागत आए है और उनकी गतना मुनाफा कमा सकते हैं तो वीडियो देखे पेपर बैक्स वतारन उससुद रखने में काफी सहायक है बड़े-बड़े ब्रांड भी आजकर पेपर बैक्स के इस्तिमाल को बड़ावा दे रहे हैं पेपर बैक्स की सक्षी बात ही है कि आराम से कहीं भी फिट हो जाते हैं बच्चों से लेकर बूरो तक सभी पेपर बैक्स का इस्तिमाल असानी से कर सकते हैं ये बैक्स प्लास्टिक के मुकाबले काफी बेतर हैं और इन बैक्स की खासियत यह है कि इन्हें असानी से कैरी भी किया जा सकता है दोuk Cambridgehasina idag लगाना होता है जिसके जरीए मसी पेपर के रोल से पेपर मैक्स बना दूती है ये मसीन seatfat के comparison तेज होती है और उससे ज़्याधा production देती है बट seat fat से थोड़ी महेंगी ऽुती है दोस्तों इस machine भी training साथ यहां से machine खरी देंगे वहां से आपको मिल जाएगी या फिर अगर आप उन से बोलेंगे तो वो अपना एक engineer आपके पास भीज देंगे जो आपके machine के installation के साथ साथ आपके operator को इसके training भी देदेगा दोस्तों इसके साथ ही साथ अगर आप printing machine भी लगाना चाहते हैं तो आपको एक flexor printing machine भी खरीदनी पड़ेगी जिसके जरीए आप अपने paper पे customer के design को print कर सकते हैं बड़ बेतार होगा दोस्तों की सुरुआत में आप printing कहीं बाहर से करा ले क्योंकि यह machine थोड़ी महेंगी आती है और इसके लिए आपको color और printing की अच्छी knowledge भी होनी चाहिए बहुत सरे लोग ऐसा ही करते हैं या फिर अब दो या तीन color की printing वाली paper bag machine भी ले सकते हैं जैसे rock making machine जिसके जड़ी आप अपने bags के handle बनाएंगे उसके अलावा eyelet machine और cutting machine जो bag में eyelet लगाने के या फिर bag के लिए silts काटने के काम में आईगी पर paper bag making machine के supplier का link मेंने description में भी दे दिया दोस्तो paper bag को त्यार करने के लिए main जो roll material होता है वो craft paper ही होता है white craft और ground craft आप paper की seeds या फिर paper के roll खरीच सकते हैं paper का price इसके gsm के अनुसार बढ़ता और कम होता रहता है paper bag के लिए normally 100 gsm से 300 gsm की paper लगते हैं और आपको इतने gsm का paper 40 से 100 रुपे पर kg के हिसाब से market में मिल जाएगा बड़े-बड़े सहरे हुम आपके इसके बहुत से warehouse भी मिल जाएंगे वैसे बहुत से paper mill है जो केवल paper का ही roll manufacture करते हैं जैसे ITC, खना paper mill, century paper mill, जिक्तियाद दोस्तो bag का जो standard size होता है वो आपको वीडियो में दिख रहा होगा और इन size के हिसाब से आप उपने paper roll या paper sheets order कर सकते हैं इसके अलावा printing के लिए inks और चिपकाने के लिए glue की भी जुरूत पड़ेगी और pack करने के लिए कुछ packing materials की भी जुरूत पड़ेगी जैसे plastic की पन दोस्तो paper bag manufacturing machine के जरीए काफी असानी से हो जाता है आप एक operator और helper के जरीए इस machine के द्वारा बड़ी असानी से paper bag manufacture कर सकते हैं machine को बद चलाने आना चाहिए उसके बाद बाकी का सारा काम ये machine खुद कर देती है हमें machine में paper bag के size की setting करनी होती है और फिर machine के एक सीरे पे paper roll को लगा देना होता है वैसे printed bag बैनाने के लिए हमें roll print करा के machine में लगाना होता और फिर ये machine उस size के bag बनाना सुरू कर देती है उसके बाद उस bag को हम handy लगा के 100,500 या 1000 का packet बना बेचने के लिए दे सकते हैं दोस्तो हमें एक बात का ध्यान रखना हो कि हमें जिस size का bag बनाना हो उस size के हिसाब से paper roll order करें या फिर standard size के ही paper roll कर दे जैसे की 715 mm, 760 mm, 804 mm width में इससे हमारा paper का wastage कम आएगा वैसे business लू करने के बाद आप raw materials calculation अच्छे से सीख जाएगा दोस्तो अगर आपके पास finance की कमी है तो आप bank से loan के लिए भी apply कर सकते हैं एक proper business plan के साथ paperback business में दो तरगे investment की जुरूत होती है जैसे पहला fix capital जिसके अंदर land, machinery और अने सारे खर्चे आते हैं और इसके लिए आप bank में term loan के लिए apply कर सकते हैं दूसरी होती है working capital जिसके अंदर आपके दूसरे खर्चे आते हैं जैसे की raw materials cost, labor cost, production cost और day to day activities के खर्चे और आप इसके लिए working capital loan यानी overdraft और cash credit facility के अंतरगत अपलाई कर सकते हैं आजकल government भी manufacturing business को काफी बढ़ावा दे रही है इसलिए सरकार दोरा चलाया जा रहा है use now के अंतरगत आप loan के लिए apply कर loan पा सकते हैं दूस्तों आपको अपने product की marketing करना बहुत जोदी होता है इसके लिए आप एक काम ये भी कर सकते हैं कोई एक आदमी सिर्फ marketing का काम संबाले और अलगवाव जगवाव पे जैसे की malls, bakery shop, chapel shop, general store, retail outlet, garments of EFC hotel, restaurant में घूमून के आप ये पेपर बैक की quality का पचाहर करें साथ अलगजिआळ झाप एक पारव जड़ा का लेक कीमा संब्सक्रीफटेस हो में काम उनमाना गजग सेज़गे मैंोजदी दोदल, कि तक स calदेवाव जगवावбेर keवावावाव ड़ावाजग एक ये मँवावार्वावाव एक fodस पार अवावावावा है झाल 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 झाल